सभी को मेरा नमस्कार। Pooja design and stitching में आपका स्वागत है। इस टोपी का वीडियो आज आपके साथ शेयर करने वाले हैं, तो वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। इसी तरह की लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल पर जाकर सभी तरह की वीडियो देख सकते हैं सब्सक्राइब करके। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये देखिए, मैंने 20 इंच लंबा और ये 10 इंच चौड़ा फैब्रिक लिया है। कॉटन में मैंने अस्तर लिया है और कॉटन में ही इसका मेन फैब्रिक है। तो इसकी टोपी में हम छः साल के बच्चे के लिए बना रहे हैं, तो आप छोटे बड़े के हिसाब से देखकर बना सकते हैं। मैंने मेरी कई सारी टोपियों के वीडियो शेयर किए हुए हैं अपने चैनल पर, तो किस सब में मेजरमेंट मैंने बताया हुआ है, तो आप उनको भी जाकर देख सकते हैं, जिससे आपको छोटे बच्चे का और बड़े का मेजरमेंट का आइडिया लग जाएगा। तो ये देखिए, चारों तरफ हमने सिलाई कर ली है, लाइनिंग और मेन फैब्रिक को इस तरीके से जोड़ लिया है। एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको मैं यहाँ पर कटिंग कर दूँगी चारों तरफ से। ये देखिए, बीच में जो पिन थी वो भी मैंने हटा ली है यहाँ पर। इस तरीके से ये हमने चारों तरफ जो एक्स्ट्रा फैब्रिक था उसकी कटिंग कर दी है। अब हम इसको लंबाई में इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे और यहाँ पर मैं दो इंच पर निशान लगाते हुए हल्का सा हमें यहाँ पर कर्व देना है दो इंच का, इस तरीके से, और फिर हमें इसकी कटिंग कर देनी है। ये बीस इंच लंबाई इस तरीके से रखिए कि आप जहाँ से बच्चे की डोरी दोनों साइड से बांधते हैं कान की दोनों साइड से, तो उससे पूरा राउंड लें। तो मेरा यहाँ पर बीस इंच आ रहा था, तो उसी तरीके से मैंने यहाँ पर लिया है। राउंड में जब हम इसको काटते हैं कर्व में, तो कपड़ा हमारा यहाँ पर ये देखिए बढ़ जाएगा और नीचे तक हम प्लेट इसमें आठ दस प्लेटें डल जाएंगी। इसका हम सेंटर ले लेंगे और एक मैंने पट्टी काटी हुई है तो तीन इंच इसकी चौड़ाई है। अगर ज़्यादा चौड़ी पट्टी रखना चाहते हैं तो आप चार इंच काट लें। तो अब देखिए इसका सेंटर, पट्टी का भी सेंटर ले लेंगे और जो टोपी को हमने गोलाई जहाँ से दी है उस साइड से सेंटर लेके अब हम इसको जॉइंट करेंगे। तो जो ये देखिए टोपी से नीचे वाला जो फैब्रिक है इसमें हम दूर दूर एक दो प्लेट डाल देंगे। ये टोपी जो पट्टी हमारी वो लास्ट तक आ जानी चाहिए। इस तरीके से आइडिया से लेते हुए सेंटर में लेने से दोनों साइड हमारी प्लेटें इक्वल पड़ती हैं, कहीं ज़्यादा एक साइड कम और एक साइड ज़्यादा नहीं होती, इसलिए सेंटर लेके ही हम करते हैं।
अब ये देखिए पट्टी और इस फैब्रिक को भी बिल्कुल बराबर आ रहा है। अब यहाँ पर हम इसको सीधा सिल लेंगे। तो एक साइड सेंटर से ये देखिए इस तरीके से प्लेट डल गई है। अब हम दूसरी साइड डालेंगे तो ये दूसरी साइड ये देखिए सारी प्लेटें मैंने एक ही डायरेक्शन में डाली हैं। आप चाहें तो सेंटर से दोनों डायरेक्शन में भी डाल सकते हैं, अपोजिट साइड में। ये देखिए इस तरीके से डालते हुए पूरे जो पट्टी है वहाँ तक कवर कर लेंगे। ये देखिए प्लेटें हमारी यहाँ पर डल चुकी हैं। अब ये देखिए इस पट्टी को आगे की साइड हम पलट लेंगे और इस तरीके से नाखून से प्रेस कर लेंगे। और अब हम इसको ये देखिए कहीं से ज़्यादा फैब्रिक हो तो इस तरीके से कटिंग कर लें। ये देखिए ऐसे फोल्ड करके और फिर इस तरीके से फोल्ड कर देना है। ये देखिए अब इसको सीधी साइड से हमें किनारे पर सिलाई लगा लेनी है पट्टी के। पट्टी जहाँ जहाँ किनारी है वहाँ पर हम उसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे। किनारी से नीचे सिलाई ना आए इस बात का ध्यान रखें। ये देखिए पूरी पट्टी हमने पलट ली है, कितनी फिनिशिंग के साथ पट्टी ये पलटी गई है हमारी। अब ये देखिए पीछे की साइड जो गर्दन की साइड में जो पार्ट आएगा हमारा वहाँ उसका भी सेंटर ले लेंगे इस तरीके से। और यहाँ पर हम सेंटर से दो दो प्लेटें दोनों साइड इस तरीके से डाल देंगे।
प्लेट एक भी आप डाल सकते हैं यहाँ पर और दो भी डाल सकते हैं। छोटे बच्चे के लगभग एक दो बॉक्स प्लेट यहाँ पर डाल सकते हैं। ये थोड़ा बड़ा है तो कपड़ा भी इसमें ज़्यादा है तो मैं यहाँ पर दो दो प्लेट डाल दूँगी तो घेर एकदम अच्छे से आ जाएगा सिर पर। ये देखिए बिल्कुल कितनी शानदार ये घेर आया हमारे टोपी का। अब ये मैंने पट्टी लिए जो डोरी हम बांधते हैं तो डेढ़ इंच पौने दो इंच के समथिंग की चौड़ाई है इसकी और तेईस बाईस इंच इसकी लंबाई है। तो ये बांधने के अकॉर्डिंग लग जाएगी जितनी आपको बांधनी है। तो एक साइड से इस तरीके से पहले सिलाई कर ले। ये देखिए अब इसमें भी हमने सेंटर ले लिया और और ये पट्टी है, इसमें भी हम बीच में सेंटर ले लेंगे। सेंटर लेने से क्या है कि बराबर दोनों साइड हमारी जो बांधने वाली डोरी है वो इक्वल आएगी, छोटी बड़ी नहीं रहेगी, इसलिए अब पहले सेंटर से लगा लें, इसको अटैच कर लें सेंटर से। हाफ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए पूरे पर इस तरीके से आधे में सिलाई लगा लें। ये देखिए, और अब आधे में हम अब लगा लेंगे सिलाई। इस तरीके से हाफ हाफ करके डोरी अटैच कर लेनी है। ये देखिए दोनों साइड से अटैच हो गई है। अब हम डोरी को पलटेंगे तो देखिए ऐसे घुमाते हुए और फिर इसके ऊपर इस तरीके से फोल्ड कर देंगे और अब इस पर पूरे पर हम यहाँ पर सिलाई लगा देंगे इस तरीके से दबाते हुए। और यहाँ सर भी इसी तरीके से पूरे पर सिलाई लगा लेंगे। कहीं भी हमारी कोई सिलाई या कोई धागा अस्तर का और मेन फैब्रिक का कहीं नहीं दिख रहा है, इसमें सारा अंदर कवर हो चुका है। बहुत फिनिशिंग के साथ टोपी बनी है। अगर आपको टोपी अच्छी लगती हो तो प्लीज़ आप ज़रूर बना के ट्राई करें और मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को लाइक शेयर करें। ये देखिए डोरी हमारी यहाँ लग चुकी है, कितनी अच्छे से देखो कितना प्यारा इसमें घेर आया है, अच्छे से बिल्कुल फिट ये टोपी आएगी हमारी। अब मैंने एक कॉटन की लेस ली हुई है, इससे और भी सुंदर हो जाएगी छोटे बच्चों को जब उड़ाते हैं तो। ये देखिए कुछ भी आप इस तरीके की लगा सकते हैं अगर आपके पास है तो। मेरे पास एक कॉटन की लेस थी वाइट कलर की, तो मैं इसको इसमें अटैच कर दूंगी।
अगर आपके पास है तो आप लेस लगा सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसको छोड़ सकते हैं। इसमें कोई ज़रूरी नहीं कि आप लेस ही लगाओ। यहाँ पर ये देखिए लेस भी हमारी यहाँ पर लग चुकी है। लास्ट में पक्का कर लेंगे। इस तरीके से ये टोपी हमारी लगभग यहाँ पर कंप्लीट होती है। ये देखिए, अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और इसी तरह के लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.